Welcome to Target Sarkari Naukri, मैं हूं इरशाद अली। UPPSC के द्वारा खंड शिक्षा अधिकारी प्रीलिम्स एग्जाम आपका 16 अगस्त को कराया जाना है और UPPSC के द्वारा ही अपर PCS प्रीलिम्स एग्जाम आपका अक्टूबर में कराया जाना है। इन दोनों एग्जाम्स को नज़र में रखते हुए हम करंट अफेयर्स को अब कैटेगरी वाइज पढ़ना शुरू करेंगे। आज हम डिस्कस करेंगे स्पोर्ट्स बेस्ड करंट अफेयर्स को, यानी खेलकूद से संबंधित 2020 में जितने भी इवेंट्स, पुरस्कार या जितनी भी खेल प्रतियोगिताएं हुई हैं उनसे संबंधित सभी करंट अफेयर्स को यहाँ कवर करेंगे। वीडियो को आपसे रिक्वेस्ट है ज़रूर लाइक किया करें, क्योंकि अब जो है हम ज़्यादा एक्स्ट्रा लेवल पर चीज़ों को कराने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। इससे पहले वैसे हमने मिक्सअप कैटेगरी की अगर हम बात करें करंट अफेयर्स में 10 मॉक टेस्ट सीरीज़ कंप्लीट किए हैं, तो चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है बाकी सभी सब्जेक्ट्स की जिन्होंने रिवीजन अभी तक शुरू नहीं किया है। चैनल पर बहुत सारे वीडियोस सभी सब्जेक्ट्स के अलग-अलग थ्योरी और मॉक टेस्ट करवाए हुए हैं। आप प्लीज़ रिक्वेस्ट है उनसे अपना बेसिक फाउंडेशन बना लीजिए, बहुत सारे क्वेश्चंस वहां से आपको मिलेंगे। सिर्फ आप वीडियोस ही देख पाएंगे, वीडियोस देखकर ही आप जो है ढेर सारा कंटेंट तैयार कर लेंगे, वो आपको याद हो जाएगा देखते देखते ही, ये गारंटी है। चलिए शुरुआत करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखिए, आईसीसी द्वारा महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 इसका फाइनल मुकाबला किस टीम ने जीता? ये women's T twenty world cup है, इसका, इसको किसने जीत लिया है? तो ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जीता है ये। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराया है फाइनल में और ये विश्व कप अपने नाम कर लिया। इसमें कुल 7 टूर्नामेंट हो चुके हैं, मतलब महिला टी ट्वेंटी विश्व कप जो 2020 का था ये 7वां था, जिसमें सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं। ऑस्ट्रेलिया ने 5 वर्ल्ड कप जीते हैं 7 में से, और भारत ने अभी तक कोई भी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप नहीं जीता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सेकंड क्वेश्चन देखिए, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 में भारतीय टीम की कप्तान, जो विश्व कप आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप जो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, इसमें भारत की कप्तान, भारत की महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा हरमनप्रीत कौर। Answer is Harmanpreet Kaur. अगर ऑस्ट्रेलिया टीम की कैप्टन पूछा जाए तो मैग लेनिंग, मैग लेनिंग। चलिए अगला सवाल देखिए, थर्ड क्वेश्चन, हॉकी इंडिया के द्वारा major Dhyanchand life time achievement award 2019, major Dhyanchand life time achievement award hockey के क्षेत्र में दिया जाता है और ये किसको मिला है? ये हैं Harvinder Singh. Option B Harvinder Singh is correct answer. अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, हॉकी इंडिया के द्वारा 2019 का ध्रुव बत्रा, जिसे Player of the year award कहा जाता है, ये किसको दिया गया है? हॉकी इंडिया के द्वारा 2019 का Dhruv Batra player of the year award किसको दिया गया है? अब इसमें आपको दो अलग-अलग कैटेगरी हैं, तो इसमें देखिए महिला वर्ग के लिए अलग दिया गया है, पुरुष वर्ग के लिए अलग दिया गया है। अब यहाँ पर मनप्रीत सिंह, जो मनप्रीत सिंह हैं, इनको मिला है पुरुष वर्ग में यही अवार्ड। और दूसरा अगर हम बात करें महिला वर्ग में, महिला वर्ग में मिला है रानी रामपाल को। तो इन दोनों को ही ये मिला है Dhruv Batra player of the year award. याद रखेंगे, अगर ऑप्शन में इनमें से कोई सा एक मिलेगा तो आपको बता देगा कि महिला के लिए पूछ रहा है या पुरुष के लिए पूछ रहा है। तो ये मेल हैं और ये फीमेल के लिए, इन दोनों को ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट सवाल, ये सभी क्वेश्चंस एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। किस भारतीय खिलाड़ी ने वर्ल्ड गेम्स का athlete of the year, world games का athlete of the year award, the world games athlete of the year award किसने जीता है इसमें? तो रानी रामपाल हैं। ये भी क्वेश्चन का आंसर देखा है आपने, रानी रामपाल ये भारतीय महिला हॉकी टीम की कैप्टन है, इंडियन विमेंस हॉकी टीम की कैप्टन है ये। इन्हें ही मिला है वर्ल्ड, वर्ल्ड गेम का athlete of the year award 2019। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसे 2019 के लिए आईसीसी का cricket of the year award nominate किया गया? तो इसमें जो है ये बेन स्टॉक, ये बेन स्टॉक हैं, बेन स्टॉक इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं, ये ICC cricket of the year, ICC cricket of the year इनको चुना गया है। नेक्स्ट सवाल, किस भारतीय खिलाड़ी को आईसीसी के एक दिवसीय और टेस्ट मैच की team of the year, captain of ICC ODI and test match team of the year captain के रूप में शामिल किया है? ये हैं विराट कोहली। दोनों को याद रखिएगा, वनडे मैच के लिए भी, ठीक है, वनडे इंटरनेशनल ओडीआई का मतलब होता है वनडे इंटरनेशनल और टेस्ट मैच, इन दोनों की टीम कैप्टन के लिए ये अवार्ड दिया गया है किसको? आ, ये मिला है विराट कोहली को। अगला सवाल देखिए, बीसीसीआई के द्वारा 2019 का C K Naidu life time achievement award किसको मिला है? C K Naidu life time achievement award 2019 किसको दिया गया? ये है कृष्णमाचारी श्रीकांत, कृष्णमाचारी श्रीकांत और साथ ही अंजुम चोपड़ा को भी दिया गया है। Next question, question number next देखिए, किस भारतीय क्रिकेटर को बीसीसीआई के द्वारा पॉली उमरीगर, पॉली उमरीगर पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? तो ये हैं जसप्रीत बुमराह, ऑप्शन बी है जसप्रीत बुमराह को किया गया है। ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से 3 से 4 क्वेश्चंस बनेंगे आपके। 2020 में अंडर 19 विश्व कप हुआ है, अंडर 19 वर्ल्ड कप में प्लेयर ऑफ द सीरीज किसको चुना गया है? तो इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन 400 रन बनाने वाले भारत के यशस्वी जायसवाल, यशस्वी जायसवाल को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया है। और आईसीसी द्वारा अंडर 19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप का संस्करण 2020 का फाइनल मैच जो है ये सैनवेस पार्क दक्षिण अफ्रीका में हुआ है। अब फाइनल मैच में जो है बांग्लादेश ने भारत को हराया है इसमें।
बांग-, बांग्लादेश ने भारत को डकवर्थ लुईस नियम के अंतर्गत तीन विकेट से पराजित करके पहली बार ये चैंपियनशिप अपने नाम की है। तो पहली बार चैंपियन बना है कौन? बांग्लादेश। किसका? अंडर 19 विश्व कप का। तो बांग्लादेश पहली बार किसी भी स्तर पर आईसीसी विश्व कप जीतने में कामयाब रहा। तो पहली बार है ये बांग्लादेश के लिए, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भारत के रवि बिश्नोई ने टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा सत्रह विकेट लिए हैं इसमें, इस पूरे टूर्नामेंट में। नाइजीरिया और जापान ने पहली बार अंडर 19 विश्व कप में हिस्सा लिया है। इन दोनों टीमों ने, इनको भी याद रखेंगे, नाइजीरिया और जापान की टीम ने। और विश्व कप में भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? प्रियम गर्ग। और बांग्लादेशी, बांग्लादेशी कप्तान इसमें कौन थे? अकबर अली। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं एडिशनल। नेक्स्ट सवाल देखिए, 2020 में आईपीएल फ्रेंचाइजी जिसे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर, जिसे हम आरसीबी कहते हैं, इसने अपनी टीम का नाम चेंज किया है। अब टीम का नाम क्या हो गया है? तो आईसीसी की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, इसमें जो है 2020 में आईपीएल फ्रेंचाइजी जो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर है, इसने अपना नाम चेंज किया है और नाम में से इसने सिर्फ बैंगलोर हटा दिया है, रॉयल चैलेंजर्स ही बचा है अब। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है, रॉयल चैलेंजर्स कर दिया है इसका नाम अब। 2020 को किस टीम ने अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय क्रिकेट में न्यूनतम स्कोर के बराबर की है? तो 2020 में 2020 में जो है किस टीम ने जो अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट होते हैं उसमें सबसे न्यूनतम स्कोर पर पूरी टीम ऑल आउट हो गई है, ये आपका क्वेश्चन है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ICC cricket world league tournament में जो है इस मुकाबले में अमेरिका की जो क्रिकेट टीम है इसने 12 ओवर में 35 रन पर ही पूरी टीम आ, जो है ऑल आउट हो गई। तो इसमें जो है अमेरिका ने जो है इस मामले में जिम्बाब्वे की बराबरी की है। तो जिम्बाब्वे जो है पहले 2004 में 35 रन पर जो है पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी, तो 17 ओवर में, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए ये जो टीम है आ, अमेरिका की, अब याद रखेंगे दो टीमें ऐसी हो गई जो सेम स्कोर पर, बिल्कुल न्यूनतम स्कोर पर विश्व के आउट ऑल आउट हुई हैं। तो 35 रन पर जिम्बाब्वे और अमेरिका दोनों टीम हो गई, तो अमेरिका ने बराबरी की है, इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। अगला सवाल देखिए, फरवरी 2020 को संपन्न भारत ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड महिला त्रिकोणीय श्रृंखला हुई है। इसमें ये तीन टीमें हैं, भारत ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड। इस महिला त्रिकोणीय श्रृंखला में सीरीज़ में प्लेयर ऑफ द सीरीज़ किसको चुना गया है? इस त्रिकोण इस सॉरी इस त्रिकोणीय श्रृंखला का फाइनल मैच ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर जो है 11 रन से जीता है। ऑस्ट्रेलिया की बेथ मुनी को जो है, ऑस्ट्रेलिया की है ये बेथ मुनी, इनको प्लेयर ऑफ द सीरीज़ चुना गया है। इन्होंने इसमें 208 रन बनाए हैं। और भारत की स्मृति मंधाना ने श्रीलंका में सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं श्रृंखला में, सॉरी भारत की जो स्मृति मंधाना है इस सीरीज़ श्रृंखला में सबसे ज़्यादा 216 रन बनाए हैं। अब इन तीनों टीमों के कप्तान के बारे में भी पूछ सकता है, तो ऑस्ट्रेलिया की कप्तान मैग लेनिंग है, भारत की हरमनप्रीत कौर है, इंग्लैंड की हीथर नाइट हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए, जनवरी 2020 में किस देश की क्रिकेट टीम ने टेस्ट क्रिकेट में पाँच लाख रन बनाने वाली विश्व की पहली टीम बन गई है? तो 24 जनवरी 2020 को इंग्लैंड जो है क्रिकेट टीम, इंग्लैंड की जो क्रिकेट टीम है वो क्रिकेट में पाँच लाख रन बनाने वाली विश्व की पहली टीम बन गई है। तो इंग्लैंड की टीम ने एक हज़ार बाईसवें टेस्ट में ये रिकॉर्ड स्थापित किया है। इसके बाद दूसरे नंबर पे आती है ऑस्ट्रेलिया की टीम जिसने 830 मैच खेले हैं, इसमें चार लाख बत्तीस हज़ार रन कंप्लीट किए हैं उसने। और तीसरे नंबर पे आती है भारत की टीम जिसने 540 टेस्ट, टेस्ट में दो लाख तिहत्तर हज़ार रन बनाए हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा पाँच लाख रनों को छूने वाला जो कारनामा है वो इंग्लैंड की टीम ने ही किया है, इंग्लैंड की क्रिकेट टीम ने। नेक्स्ट सवाल देखिए, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2021 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? इंटरनेशनल इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जो कि स्विट्ज़रलैंड में है, इसके द्वारा जूनियर जूनियर पुरुष जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2021 को 21 जो है ये कहाँ पर करवाया जाना है? ये भारत में करवाया जाना है। तो यहाँ पुरुष हॉकी की बात चल रही है। अगर जूनियर यहाँ महिला कर दें, जूनियर महिला हॉकी विश्व कप 2021 कहाँ कराया जाएगा? साउथ अफ्रीका में। ठीक है, पुरुष वाला जो होगा वो भारत में और महिला वाला साउथ अफ्रीका में। नेक्स्ट सवाल, वर्ष 2021 में होने वाले महिला football Asia cup, women's football Asian cup की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये है ऑप्शन सी भारत। भारत है इसका सही आंसर। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन देखिए आज का, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें से क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा आपको एग्जाम में। तो ये गुवाहाटी में हुआ है, यानी असम में, गुवाहाटी असम में। अब इसमें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में जो महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं, इसमें कुल दो सौ छप्पन पदक जीते हैं। और दूसरे नंबर पर हरियाणा है, ठीक है, हरियाणा है, तीसरे नंबर पर दिल्ली है। तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीते हैं महाराष्ट्र ने ही, जिसमें कुल पदक दो सौ छप्पन है उसके, लेकिन स्वर्ण पदक उसमें अठहत्तर है। सेकंड नंबर पर हरियाणा है, हरियाणा ने 200 पदक जीते हैं, कुल पदक की बात करो, लेकिन उसमें स्वर्ण पदक अड़सठ हैं। दिल्ली तीसरे नंबर पर है जिसमें 122 कुल पदक हैं और उनतालीस स्वर्ण पदक हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 में लॉन बाउल्स और साइकिलिंग दोनों खेलों को इसमें पहली बार जो है शामिल किया गया है। और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम इस, इसके जैसा ही नाम है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का पहला संस्करण भुवनेश्वर उड़ीसा में आयोजित किया गया है 2020 में, जिसमें पंजाब यूनिवर्सिटी ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं और सावित्रीबाई फूले ने सैंतीस पदक। तो पंजाब यूनिवर्सिटी ने छियालीस पदक जीते थे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में 2020 में पहली बार हुए हैं भुवनेश्वर उड़ीसा में, वो इससे अलग हैं, ठीक है। तो एडिशनल क्वेश्चन है। तो ये रहे आपके करंट अफेयर्स। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से हम कैटेगरी वाइज जितने भी क्वेश्चंस हैं बुक्स के ऑथर्स, जिसे बुक्स एंड ऑथर्स की एक अलग कैटेगरी है, 2020 की नई किताबें कौन सी हैं, इंपॉर्टेंट डेज जो सेलिब्रेट किए गए हैं उनकी थीम कौन सी है, योजनाएं 2020 की कौन सी हैं, इस तरह से हम कैटेगरी वाइज अब करंट अफेयर्स को डिफाइन करना शुरू करेंगे। Thank you so much and share ज़रूर कर दीजिएगा।